क्लास फाइफ विकास हिंदी वर्क बुक सेमेश्टर फर्स्ट चैप्टर थर्ड नन्ना मुन्ना राई हूं प्रश्ण उत्तर पार्ट थर्ड प्रवर्तियां कौश्टक से सार्थक शब्द ढून कर घेरा कीजिए उसे खाली जगा में लिखिए और उसका वाक्य में प्रयोक कीजिए कि आपको ये कौश्टक दे रखा है, उसके अंदर आपको घेरा करना है और शब्द डुणने है, और उस शब्द का वाक्य में प्रयोक करना है. जैसे यहापे लिखा है सहारा, सिपाई, पापी ते यहापे हमने लिखा है सिपाई, सहारा, नन्ना ते यहापे नन्ना है, नगरी दे रखा है, बम ते यहापे बम है, कदम ते यहापे कदम है, पापी, दूप, सैनीक और चलन इस तरह से यह सब दे रखे हैं और उनका वाक्य में प्रयोग भी करना है आपको नीचे तो हमने पहला किया है सिपाई तो सिपाई देश की रक्षा करता है दुसरा है सहारा तो मैं देश का सहारा बनूंगा तीसरा है ननहा तो मैं ननहा बाल सैनिक हूँ नगरी तो मेरी नगरी शांती प्रियह है, बम तो बम से विनाश होता है, कदम मेरा कदम आगे ही बढ़ता रहेगा पापी धर्ती पर पापी जनम नहीं लेंगे दूप में दूप में पसीना बहाऊंगा सैनिक में बड़ा होकर सैनिक बनूँगा चलन में सबको प्यार का चलन सिखाऊंगा इस तरह से आपको वाक्य में प्रयोग करना है आगे हैं पुस्तकालाई में जाका सुबाचंद्र बोस ये थोड़ा मिश्टेक हो गया है बोस के बारे में जनकारी प्राप्ते करके यहां लिखिए सुबाचंद्र बोस के बारे में आपको जनकारी लिखनी है कि सुभाचंद्र बोस को हम नेता जी के नाम से जानते हैं सुभाचंद्र बोस को हम क्या कहते थे नेता जी केके उकारते थे सुभाचंद्र बोस हमारी भारत माता के एक रांती कारी सपुत थे उनका जन्म कब हुआ था 23 जन्वरी 1867 को बंगाल में हुआ था कहा हुआ था बंगाल में हुआ था उसके बाद वे बजपन से ही बड़े बुद्धिमान थे और 1913 में उन्होंने कोलकता विश्व द्धाले से बीए पास किया फिर इंग्लेंड इंग्लेंड जाकर उन्होंने आइसी एस की कठिन परिक्षा पास की और वे बड़े देश प्रेमी थे और वे हमारे देश प्रेमी थे वे हमारे देश को आजाद देखना जाते थे और 18 अगस्त 1945 को बैंकोक से जापान जाते समय एक विमान दुर्गटना में उनकी म्रत्यों हो गई कि वो बंगाल में उनका जनम हुआ था और उन्होंने पढ़ाई बीए पास किया था कॉलकता से और फिर उसके बाद वो इंगलेट जाकर आइसी एस की कठिन परिक्षा पास की और वे बड़े देश प्रेमी थे और उन्होंने 18 अगस्त 1945 को बैंकोंक से जापान में जो विम जान दुरकटना हुई थी उन्हें उनकी म्रत्यू हो गई थी और वे अमारे देश को आजाद देखना चाहते थे आगे हैं आपकी पसंद का एक देश बक्ति गीत यहां लिखिए और ऐसे अन्य देश बक्ति गीतों का संगरह किजी कि आपको जो भी देश बक्ति गीत पसंद है वो आप यहां पर लिख सकते हैं मैंने सारे जहां से अच्छा वाला देश बक्तिगी यहां पर लिखा हुआ है आगे है यहां तीरंग का जंडा बना कर उसमें रंग बरिये कि आपको यहां पर तीरंगे का जंडा बनाना है और उसमें रंग भी बरने है